तो बच्चो आज हम आपके सामने एक नया बहतरीन फैक्स लेकर आये हैं आपने अपने लाइब में देखा होगा कभी-कभी आपको कुछ लोग बोलते हैं मगर मच्च के आसु मद बहा तो आखिर यह कहावत आई कहा से? जो लोग बोलते हैं चल मगर मच्च के आसु मद बहा मतलब इसकी पीछे कुछ तो रीजन होगा जो कहावत पैदा हुई तो आज हम यह जानेंगे इस मुहावरे के बारे में बात करेंगे जिस मुहावरे का नाम क्या है? मगर मच्च के आसु इंगलिस में इसे बोलते है फ्रेज और इडम्स चल यह समझते हैं आखिर यह कहावत कहां से पैदा हुई कहां से इस कहावत का जन्म हुआ? यह देखिए जरा इनके दातल पतत देख लीजिए इतने नोखिले हैं इंसान कैसे रोएगा था bought कैसे क्यू रोएगा सूचो जरा अब rubbish मगर मचळी शिकार कार करते हैं मस्त पे दबाके खाते पीते हैं और खाने पीने के बादक ंदक कुस तो घर्टा है जिसकी वज़े से बीज़े से रोते हैं मैं आको वीडियो में आगे समझाओंगा आप आप देख सकते हो यह यहां पर इनको रोते हो यहां किया भी यहां आसु इनके बह रहेख करो रह유 कि आसु इनके टीयर। देने आए पानी में रो रहा है पता ही नहीं चल रहा है विए अगिर समझते हैं कि होता क्या है अब यहां पर धाल दी किसी से अब जहां तक बात मगरमच की आसुओं की है तो साल 2006 में नियुरोजिस्ट डी मैलकॉम सेर और जूलोजिस्ट केंट ए विल ने क्या किया एक अमेरिकन घडियालों पर एक रिसर्च किया इंडियन पर नहीं जो अमेरिकन घडियाल है उन पर क्या किया गया बच्चों रिसर नहीं लगे उनको बाहर दिया गया जहां पर पानी थोड़ा भी नहीं था और ऐखाना खा रहे थे उनके आंखों से क्या निकलने लगा आसु तुमको लगा होगा रहे है सोच रहा होगा मैं किसी को खा रहा हूँ उसके दुख में रो रहा होगा नहीं अमेरिकन घड़ियालों के आखों से बुलबिले और आसु की धार निकलने लगी बाय बायो साइंस में इस स्टडी को रिजर्ड बताते हुए कहा गया कि मगर मच वाकई खाते हुए आखों से आ देखे यहां पर आपके सामने एंसे कहांने पर ट्यएर ग्लैंट में खिचा हूँ होता मैं ने इस एसे कर रहा हूं न मेरे बहुत सरी मास्पपशियाच काम रहा है यह नहीं कर रही है जब मैं खाणा एक क्राणु कर houses तो उनके tear gland में क्या होता है? खिचाओ होता है. इसलिए आसु निकलते हैं. और फिर क्या हरने लगता है ओ? आसु निकलना शुरू हो जाता है. इन में इस तरह के आसु पीछे कोई भी emotion नहीं होता है. इसके पीछे कोई इनका emotion नहीं होता. इसलिए इसे घडियाल या मगरमच के आसु कहा जाता है तो घडियाल और मगरमच के आसु क्यों कहा जाता है क्योंकि वो जान हुच करके नहीं रोता है वो by default रो रहा है जब वो खाना खा रहा है तो क्या हो रहा है उसका tear gland क्या हो रहा है फीच रहा है और वहां से क्या निकल तो तुम खाना खा रहे हो और तुम खाना खाते टाइम पर ऐसे दर्द हो, जिसे तुम राश्ते पर चल रहे हो, ठीक है? और अचानक से आगर आख में आगे, आपके कुछ लग गया, तो धूर ला गया, तो अपने आप आशू निकलेगा नहीं निकलेगा, तो तुम उस टा अगर यहीं, कभी कबार क्या होता, जासे इनको देखिए, यह भाबु समन लेते हैं, यह भाबु जी हैं, और यह यह बाबु जी है, और इनको मिला 92 परसेंट अब अगर ये पार्टी मना रहा है डीजे बजे का लाउड भाई या दीजे पार्टी वटी इनके दोस्त अंगरू-मगरू-पंगरू-चात्पांदर्जन आ करके नाच रहे हैं यह सब दोस्त है इनके यह सब पार्टी कर रहे हैं तो यहां पे इन पार्टीट परसेंट आने के बाद भी यह बैचारी रहे हैं किया कर रही है तो यहां पर एक क्या है इमोशन काम कर रहा है क्या काम कर रहा है इमोशन इसे लगा था कि मैं आझ तक जाहुँगी और मिले कितना इसको 92 तो जो यह जो लड़की रो रही है उसके पीछे क्या एक इमोशन इह लड़का एक पार्टी रकर के नाच रहा है तो क्या एक एमोशन एंजॉइमेंट कर रहा है तुछ थोटी फाइप परसेंट आ गया वे मैं तो फेल होने माला अब प्रावर यहां तक ही नहीं है, अब भाई साब ये भी रो रहे हैं, बोलो जुबा के सरी, ये भी रो रहे हैं, अब इनसे पूछा गया, क्यों रो रहे हैं तुम क्यों रो रहे हो, तो बोलते हैं भाई साब, क्यों ये जो बेबी है, और रो रही है, इसके लिए हम भी र रो रही है इसलिए हम भी रो रहे हैं मतलब इनका emotion किस से connected है बेबी के साथ बेबी हसेगी तो यह हसेगे बेबी रोएगी तो यह रोएगे तो जहां पर emotion की वज़ा से आप रोते हो तो आपकी जो आसू होते हो सच होते लेकिन यहां पर घडियाल के आसू सच है क्या कोई सचा है उसमें नहीं इसलिए यह कहावत पैदा हुई कि घडियाल के आसू मत निकार अब यहां पर कोई और ऐसे फोकटकार हो रहा है कि बस यह मेरा दोस्त है जब तक देखते रहेगा तक तक रोते रहोगा तो मुंडी